Uttar Pradesh Rajarshi Tandon open university में आपका स्वागत है। मैं स्कूल ऑफ साइंसेज से doctor Deepa Chaubey. U G Z Y one zero one में यूनिट टू रेस्पिरेशंस के बारे में आपको जानकारी दूंगी। तो रेस्पिरेशन का पहला पार्ट आपने लेक्चर में देखा होगा कि फर्स्ट पार्ट में हमने आपको डिस्क्राइब किया था कि हमारी बॉडी के अंदर एयर कैसे इंटर करती है, जो कि एयर में क्या-क्या होता है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है। नाइट्रोजन डिसॉल्व फॉर्म में नहीं होता, वो एज it is body के बाहर हो जाता है। ऑक्सीजन इंटर करती है, कितना इंटर करती है, कितना बाहर जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड कितना इंटर करती है, कितना बाहर जाती है। तो आपने फर्स्ट लेक्चर में इसको देखा। सेकेंड लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि जो ऑक्सीजन हमारी बॉडी के अंदर इंटर की, वो बॉडी में कहाँ तक पहुँचती है, किन किन प्रोसेस से बॉडी में टिश्यू तक, यानी लंग्स से टिश्यू तक का ऑक्सीजन का ट्रांसमिशन कैसे होता है। और टिश्यू क्या करती है, टिश्यू में, अब टिश्यू में क्या होता है, क्रेब साइकिल चलती है, क्रेब साइकिल से एनर्जी बनते हैं, एटीपी फॉर्मेशन होगा, एनर्जी बनेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म होगा, कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड टिश्यू से लंग्स तक कैसे ट्रांसमिट होती है, तो इसको बेसिकली हम दो पार्ट में डिवाइड करके हम आपको बताएंगे। एक तो हम आपको बताएंगे कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसमिशन बॉडी के अंदर कैसे होता है, और फर्स्ट पॉइंट यह आपको हो जाएगा कि ट्रांसमिशन गैसेस का, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, गैसेस का ट्रांसमिशन किस तरीके से होता है हमारी बॉडी के अंदर। और इसके दूसरे पार्ट में हम आपको बताएंगे कि ऑक्सीजन जब ट्रांसमिट होती है बॉडी में तो ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व बनता है। इसी तरह से कार्बन डाइऑक्साइड का क्या रोल होता है, कार्बन डाइऑक्साइड डिसोसिएशन कर्व किस तरीके से फॉर्म होता है। तो ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व और कार्बन डाइऑक्साइड डिसोसिएशन कर्व। और तीसरा पार्ट हम आपको आइडेंटिफाई करके ये बता देंगे। ये दोनों तो हम आपको ग्राफ के उससे बता देंगे कि किस तरीके से बनता है, इसका ग्राफ किस तरीके से बनता है ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड का। और थर्ड पार्ट में हम आपको बता देंगे कि इसका जब डिसोसिएशन होता है ऑक्सीजन का तो बोर इफेक्ट क्या होता है, हाल्डेन इफेक्ट क्या होता है, क्लोराइड शिफ्ट, जब कार्बन डाइऑक्साइड इंटर करेगा तो एस सी ओ थ्री बाहर अंदर की तरफ ज़्यादा बनने लगते हैं आर बी सी के अंदर, फिर वो बाहर की तरफ आएंगे, क्लोराइड आयन अंदर की तरफ शिफ्ट करेंगे, इसको कहते हैं क्लोराइड शिफ्ट। तो ये तीनों चीज़ों को हम आइडेंटिफाई करते हुए आपको डिटेल बताएंगे।
गैसों का जो डिफ्यूज़न होता है वो higher concentration to lower concentration होता है, यानी हायर पार्शियल प्रेशर से लोअर पार्शियल प्रेशर की तरफ होता है। और ये प्रोसेस किसके थ्रू होता है? डिफ्यूज़न के थ्रू होता है। तो अगर हम बात करते हैं कि हायर टू लोअर, यानी अगर हम बात करें ऑक्सीजन की, सिर्फ अगर हम ऑक्सीजन की बात करें तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है, ऑक्सीजन का एटमॉस्फेरिक प्रेशर वो होता है 760 M M H G. Atmospheric pressure की बात करें तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है 760 एम एम एच जी। अग-, अगर इसमें पार्शियल प्रेशर क्या है, बेसिकली पार्शियल प्रेशर वो होता है कि इंडिविजुअल गैसेस का प्रेशर कितना है, यानी टोटल गैसेस में अगर इंडिविजुअल गैसेस की बात करें तो ऑक्सीजन का प्रेशर कितना है, नाइट्रोजन का प्रेशर कितना है, कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर कितना है। तो जो इंडिविजुअल गैसेस का प्रेशर निकालते हैं वो कहलाता है पार्शियल प्रेशर। अगर हम यहाँ पे देखें कि अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर 760 एम एम एच जी है, अगर हमने, हमें ऑक्सीजन का प्रेशर निकालना होगा तो ऑक्सीजन का प्रेशर निकालने के लिए 21, 21% है ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में, अपॉन 100 कर देंगे तो अप्रॉक्स 159 या 160, अगर हम सीधे शब्दों में लिखें तो 160 एम एम एच जी ये ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर निकलता है। इसी तरह से आप कार्बन डाइऑक्साइड का निकाल सकते हैं, इसी तरह से आप नाइट्रोजन का पार्शियल प्रेशर निकाल सकते हैं। यानी इंडिविजुअल गैसेस की जो परसेंटेज है वो टोटल में कितना है, कितनी परसेंटेज, कितना पार्शियल प्रेशर प्रेजेंट है, इस तरीके से करके कैलकुलेट करके निकाला जा सकता है। आइए अब हम बात करते हैं transport of gases in a blood. अगर हम बात करें ऑक्सीजन की, ठीक है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट किस तरीके से होता है। ये एल्वियोलाई हो गया, यहाँ पे एंटर किया ऑक्सीजन, ठीक है। एल्वियोलाई के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रेजेंट है, वाटर वेपर्स भी प्रेजेंट होता है। तो इसकी वजह से जो ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर जो 160 है, अभी हमने निकाल के बताया ना कि ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर 160 है, वो एल्वियोलाई तक आते आते 100 एम एम एच जी होता है। क्यों 100 एम एम एच जी किस तरह से होता है? क्योंकि एल्वियोलाई में आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रेजेंट है, वाटर वेपर्स भी प्रेजेंट है, तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या करेगा, प्रेशर्स को धीरे धीरे करके कम करता है। तो यहाँ, यहाँ पे जो प्रेशर होता है वो 100 एम एम एच जी होता है। अब ये ऑक्सीजन, आपको ये चीज़ बताया कि higher concentration to lower concentration move करती है। ये ऑक्सीजन इंटर करेगी, कहाँ पे इंटर करेगी? ब्लड के अंदर। ये पोर्शन हो गया ब्लड का, और ब्लड में प्रेजेंट होता है आरबीसी।
आरबीसी भी होते हैं, डब्ल्यूबीसी भी होता है, प्लेटलेट्स भी होता है। तो ये ब्लड ऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी ऑक्सीजन अंदर की तरफ आ रही है, तो ये आरबीसी के अंदर एंटर करेगी और बाहर की तरफ इसमें क्या होता है, प्लाज्मा। बाहर की तरफ प्लाज्मा होता है, अंदर की तरफ आरबीसी। तो जो ऑक्सीजन एंटर करेगी, 3% ऑक्सीजन डिसॉल्व हो जाती है प्लाज्मा में और 97% ऑक्सीजन एंटर करती है आरबीसी के अंदर। 3% यहाँ पे डिसॉल्व हो गई प्लाज्मा के अंदर और 97% ऑक्सीजन एंटर करती है आरबीसी के अंदर। आरबीसी में क्या होता है, आरबीसी के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, एचबी। एचबी क्या करते हैं, ऑक्सीजन के साथ में बाइंड करके एचबीओ2 बनाते हैं। इसके बाद अगर हम टिश्यू लेवल की बात करें, अब ऑक्सीजन ट्रा-, जो ट्रांसफ़र हुई ब्लड में आई, ब्लड में इंटर की, ब्लड से होती हुई यानी एल्वोलाई, एल्वोलाई से होता हुआ ब्लड में आया, हार्ट में जाएगा। अभी हार्ट का स्ट्रक्चर हम आपको नहीं बता रहे हैं, हम आपको डायरेक्ट बता रहे हैं टिश्यू में, इसलिए यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होइएगा। जब सर्कुलेटरी सिस्टम बताएंगे तब हम आपको हार्ट में बताएंगे कि किस तरह से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है और किस तरह से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बाहर की तरफ निकलता है। वो स्ट्रक्चर हम यहाँ पे डिस्क्राइब नहीं कर रहे हैं, हम आपको क्या बता रहे हैं, डायरेक्ट टिश्यू लेवल पे बता रहे हैं। ये हो गया टिश्यू। अब टिश्यू के पास ऑक्सीजन की कमी है, टिश्यू के पास ऑक्सीजन नहीं है, यहाँ पे क्या फॉर्म हो रही है, कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है। किस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है, यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है टिश्यू में, साइटोप्लाज्म है, माइटोकॉन्ड्रिया है, आउटर साइड पे साइटोप्लाज्म है, अंदर की तरफ माइटोकॉन्ड्रिया है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या करते हैं, फूड प्रोडक्शन का काम करते हैं, ग्लाई-, अ, क्रेब साइकिल चलती है, एटीपी का फॉर्मेशन होता है और एनर्जी रिलीज होती है। यहाँ पे 36 एटीपी बनेगा, एनर्जी रिलीज होगी और CO2 formation होगा, ठीक है। तो टिश्यू के अंदर क्या बन रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड। ये कार्बन डाइऑक्साइड, अब यहाँ पे थोड़ा सा हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर जो हमने आपको पिछले लेक्चर में बताया, हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर समझ लीजिए कि हीमोग्लोबिन का जो हमने एक सिंगल स्ट्रक्चर बनाया है, बेसिकली ये पायरोल रिंग होती है इस तरीके से। यहाँ पे Fe2 लगा होता है, इसके साथ में ये एक ग्लोबिन पार्ट है जो कि प्रोटीन होते हैं, ठीक है, एक हीम ग्रुप के साथ एक ऑक्सीजन लगेगा, यानी एक ऑक्सीजन, एक हीम ग्रुप के साथ एक ऑक्सीजन लगेगा, फोर पायरोल ग्रुप होते हैं, तो दूसरा ऑक्सीजन यहाँ पे हो जाएगा। सेम चीज़ें सेम यहाँ पे अगर बनाइए तो दूसरा ऑक्सीजन ये हो गया, तीसरा ऑक्सीजन यहाँ पे हो गया और चौथा ऑक्सीजन ये हो गया। तो जब हीम के साथ, हीमोग्लोबिन के साथ में जब ऑक्सीजन लग गया तो पूरी तरह से ये क्या बन गया, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बन गया। यानी चारों ऑक्सीजन जब लग जाएंगे तो पूरी तरह से ये सैचुरेटेड कंडीशन मानी जाएगी। तो सैचुरेटेड कंडीशन में अब ये क्या होता है कि यहाँ पे अगर हम देखें, अब यहाँ पे चार ऑक्सीजन आपको इंटर करना पड़ेगा। तो चार ऑक्सीजन इंटर करने के लिए सपोज अगर हम इस तरीके से बना दें हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर, वैसे ऐसा होता नहीं है, हम सिर्फ आपको एक्सप्लेन करने के लिए बता रहे हैं। चार ऑक्सीजन यहाँ से इंटर करेंगे, एक ऑक्सीजन ये हो गया, दूसरा ऑक्सीजन ये हो गया, तीसरा ऑक्सीजन ये हो गया और चौथा ये पूरी पूरी तरह से सैचुरेटेड हो गया। अब टिश्यू को ऑक्सीजन की ज़रूरत है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा बन रही है। तो जब ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी, लेकिन टिश्यू को ये जल्दी ऑक्सीजन सप्लाई नहीं करता। हीमोग्लोबिन टिश्यू को केवल एक ऑक्सीजन देता है, वो भी किस कंडीशन में ऑक्सीजन देता है? जिस समय कार्बन डाइऑक्साइड आकर के हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ जाता है। वो ऑक्सीजन मांगता है, वो ऑक्सीजन देता नहीं है, कहता नहीं दोगे तो हम आकर के तुम पे वार करेंगे। तो सीधा कार्बन डाइऑक्साइड आकर के हीमोग्लोबिन से जुड़ता है। तो जैसे ही ये इंटर करेगा तो पहले तो ये भी क्या, किस में आएगा, प्लाज्मा में आएगा। अब ये पोर्शन क्या है, ये प्लाज्मा का पोर्शन है। प्लाज्मा से होता हुआ आरबीसी के अंदर एंटर किया। जब कार्बन डाइऑक्साइड अंदर की तरफ आएगा तो CO2 और H2O ये मिलकर के H2CO3 का फॉर्मेशन करेंगे। फिर ये डिसोसिएट्स होकर के H ion अलग हो जाएगा और HCO3 अलग हो जाएंगे। ये H ion, अब कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड अपने साथ क्या करता है, H ion को भी ला करके हीमोग्लोबिन से अटैच करा देता है। तो एक तो कार्बन डाइऑक्साइड हो गया और दूसरा क्या हो गया, H ion. ये दोनों आकर के हीमोग्लोबिन से जुड़ते हैं। जैसे ही हीमोग्लोबिन से अटैच होते हैं, हीमोग्लोबिन में क्या होता है, जो ऑक्सीजन लगी हुई है, एक ऑक्सीजन निकल करके कहाँ आ जाती है, टिश्यू या ये सेल के अंदर आ जाती है। ठीक है, जैसे ही एक ऑक्सीजन, अभी भी ये तीन ऑक्सीजन अपने पास ही रखता है, तीन ऑक्सीजन होते हुए भी ये ब्लड अब पूरी तरह से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहलाता है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड क्यों हुआ? क्योंकि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड की भी एंट्री हो जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ एच आयन भी आकर के जुड़ जाते हैं। तो एक ऑक्सीजन निकल करके कहाँ पे आ जाता है, सेल के अंदर आ जाता है। और जैसे ही सेल के अंदर आता है फिर से वही प्रोसेस स्टार्ट होती है।
फिर कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन होने लगता है, ग्लूकोज बना, फिर कार्बन डाइऑक्साइड बना, फिर कार्बन डाइऑक्साइड इंटर करती है। तो इस तरीके से ये साइकिल चलती रहती है। अब यहाँ पे अब जो कर्व आपको समझना है, ऑक्सीजन डिसोशिएशन। डिसोसिएशन क्या है, यहाँ पे ऑक्सीजन का नुकसान हो रहा, तो जो कर्व होगा डिसोसिएशन फॉर्म में होगा, यानी एक ऑक्सीजन यहाँ पे कम हुआ और क्या चीज़ बढ़ी यहाँ पे, कार्बन डाइऑक्साइड की परसेंटेज यहाँ पे धीरे धीरे करके बढ़ जाती है। तो इस तरीके से ये साइकिल चलती रहती है। देखिए अभी हमने आपको बताया one molecule of haemoglobin with four haem group, जिसमें चार हीम ग्रुप हैं, can bind with the four molecule of oxygen. Oxygen के चार मॉलिक्यूल्स को लेते हैं, जो अभी हमने आपको समझाया कि फोर मॉलिक्यूल्स को लेते हैं, चार मॉलिक्यूल्स ऑक्सीजन लेते हैं, जिसमें कि अभी केवल अभी जो हमने आपको एक्सप्लेन किया कि केवल एक मॉलिक्यूल ही टिश्यू तक ट्रांसफ़र हुआ है, बाकी तीन मॉलिक्यूल अभी भी हीमोग्लोबिन के पास में हैं। फिर भी इसको क्या कहते हैं, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ब्लड क्या होगा, डीऑक्सीजनेटेड हो जाएगा क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की एंट्री हो चुकी है। दूसरा, the binding ability of the haemoglobin with oxygen at different partial pressure of oxygen can be measured by the graphic representation known as the oxygen dissociation curve. ये कर्व हम अभी आपको एक्सप्लेन करके बताते हैं ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व क्या होता है। और ये जो कर्व बनता है, ये कर्व हमेशा sigmoidal in shape, sigmoid shape का ही कर्व बनता है, स्ट्रेट कर्व नहीं बनेगा। सिग्मॉइड शेप कर्व क्यों बनता है ये भी हम आपको अभी बताते हैं। एक मिनट, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। The affinity of H B for the last oxygen is about hundred time greater than the binding of the first oxygen to H B. H B का जो फर्स्ट ऑक्सीजन है, पहले ऑक्सीजन को निकलने में ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए सैचुरेशन धीरे-धीरे सिग्मॉइडल शेप में कर्व इसीलिए होता है कि फर्स्ट ऑक्सीजन को ऐसा नहीं होता कि ऑक्सीजन तुरंत निकल करके टिश्यू तक पहुंच जाए। ऑक्सीजन को निकलने में टाइम क्यों लगता है, क्योंकि जब तक कार्बन डाइऑक्साइड बाइंड नहीं होगा, जब तक हाइड्रोजन आयन बाइंड नहीं होते हैं, तब तक ऑक्सीजन वहाँ से निकलती नहीं है। तो फर्स्ट ऑक्सीजन निकलने में टाइम लगता है, उसके बाद धीरे धीरे जैसे जैसे ऑक्सीजन निकलती है कर्व जो है ऊपर की तरफ बढ़ता जाता है। तो सेम पार्शियल प्रेशर पर हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से ये आइडेंटिफाई करके बताया जा सकता है। देखिए ये कर्व में हमने आपको बताया ना सिग्मॉइडल शेप का होता है। Partial pressure of oxygen, percentage saturation of haemoglobin, saturation Percentage saturation of Hb. तो अभी हमने आपको बताया कि फर्स्ट ऑक्सीजन को निकलने में टाइम लगता है। अगर ऑक्सीजन तुरंत निकलते और तुरंत टिश्यू तक पहुंचते तो हमारा कर्व किस तरीके से होता, सीधा इस तरीके से। लेकिन ये कर्व इस तरीके से नहीं चलता। कर्व हमारा कैसा बनता है, सिग्मोइडल शेप में, इस तरीके से कर्व बनता है। 10, 20 इस तरीके से करके आप कुछ भी पॉइंट्स लिख सकते हैं, 100 तक, ठीक है। Partial pressure of oxygen, percentage saturation of the haemoglobin. Haemoglobin का जैसे जैसे प्रेशर बढ़ता है, हीमोग्लोबिन के सैचुरेशन पे क्या अंतर आता है, इसमें आप देखेंगे कि जो हमारा कर्व बना वो ऑक्सीजन का किस तरीके से बना, सिग्मोइडल शेप में। सिग्मोइडल शेप में क्यों बना, क्योंकि अभी हमने आपको बताया कि केवल एक ऑक्सीजन ही निकलती है जो कहाँ तक जाती है, टिश्यू के पास जाती है। तो चार, हमारे पास कितनी ऑक्सीजन है, चार ऑक्सीजन है। तो जब एक ऑक्सीजन निकल करके टिश्यू के पास गई, यानी कितनी गई, 25% ऑक्सीजन गई, है ना। और अगर दो ऑक्सीजन निकल के जाती है यानी 50% ऑक्सीजन, दो oxygen O two plus O two, दो ऑक्सीजन निकल करके टिश्यू लेवल तक अगर जाती है तो कितना हुआ, 50% ऑक्सीजन। इसी तरह से तीन ऑक्सीजन निकली, 75% ऑक्सीजन, 100% है, 100% लंग्स में ही होता है, टिश्यू में नहीं। तो इस तरीके से ऑक्सीजन यानी 25% ऑक्सीजन कहाँ पे निकल गई, टिश्यू लेवल पे चली गई। तो अगर हम 40 एम एम एच जी पे देखें कर्व को, तो एक तो कर्व हमारा किस शेप में बनेगा, सिग्मोइडल शेप में बनेगा। दूसरा, दूसरा पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर ऑक्सीजन निकल गई, टिश्यू पे चली गई और कार्बन डाइऑक्साइड एंटर कर गई, तो यहाँ पे क्या होगा, ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ना कम हो जाएगा। तो कम हो जाएगा, इसका मतलब पहला तो क्या हुआ कि ऑक्सीजन लेवल कम हो गया। दूसरा सेकेंड पॉइंट, कार्बन डाइऑक्साइड की एफिनिटी क्या हो गई, ज़्यादा हो गई। जब कार्बन डाइऑक्साइड की एफिनिटी ज़्यादा हो जाएगी तो ऑक्सीजन की एफिनिटी कम हो जाएगी हीमोग्लोबिन के लिए। और तीसरा, पीएच पे क्या इफेक्ट आएगा, अगर ऑक्सीजन यानी एच आयन अगर बनने लगेंगे तो पीएच क्या हो जाएगा, लो पीएच हो जाएगा ना। पीएच स्केल क्या होती है, ये हो गई आपकी पीएच स्केल।
सेवन पे न्यूट्रल होता है, वन पे हाईली एसिडिक होता है और फोर्टीन पे क्या होता है, हाईली बेसिक नेचर होता है। तो वन पे यहाँ पे क्या होगा, हमने आपको अभी बताया ना कि कार्बन डाइऑक्साइड वाटर के साथ मिलकर के H two C O three formation बन रही है, जो कि बाद में डिसोसिएट होकर के क्या बनाते हैं, एच आयन बनाते हैं। तो यहाँ पे जहाँ पे लो पीएच है वहाँ पे एच आयन की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाएगी, यानी हाई कंसंट्रेशन पे पीएच क्या हो जाता है, लो हो जाता है। तो अब हमारा कर्व क्या होगा, किस साइड पे शिफ्ट हो जाएगा, shift to the right side, shift to the right side. ये कर्व जो होगा ये हमारा शिफ्ट हो जाएगा राइट साइड पे, जहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड की परसेंटेज ज़्यादा हो जाएगी, ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ना कम हो जाएगा, तो कर्व किस तरह से शिफ्ट होगा, राइट शिफ्ट हो जाएगा। और जहाँ पे फिर से पूरी तरह से ऑक्सीजन मिलने लगेगी तो कर्व फिर किस तरीके से हो जाएगा, लेफ्ट साइड। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, ऑक्सीजन का डिसोसिएशन हो रहा है। ऑक्सीजन का डिसोसिएशन किस तरीके से हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड जुड़ रहा है, ऑक्सीजन की बाइंडिंग हीमोग्लोबिन के लिए कम हो रही है, और जब हीमोग्लोबिन के लिए ऑक्सीजन की बाइंडिंग कम होगी तो वहाँ से कर्व क्या होगा, डिसोसिएट फॉर्म में हो जाएगा। तो सेम साइज उसमें सेम पार्शियल प्रेशर पे अगर देखें, अगर हम 40 पार्शियल प्रेशर पे देख रहे हैं तो सेचुरेशन कितना है, अब ये देखिए नॉर्मल है, ठीक है, बीच में का कर्व जो है ये नॉर्मल कर्व है। तो सेम पार्शियल प्रेशर पे ये नॉर्मल कर्व है, सेम पार्शियल प्रेशर पे देखिए राइट के लिए सेचुरेशन ये आया, नॉर्मल के लिए ये देखिए पहला ऑक्सीजन का डिसोसिएशन हो रहा, कार्बन डाइऑक्साइड जुड़ रही है, कर्व जो है राइट साइड पे शिफ्ट हो रही है, और दूसरा ये नॉर्मल सिग्मोइडल शेप है, दूसरा जब ऑक्सीजन प्रॉपर मिल रहा है तो कर्व कहाँ पे हो रही है, लेफ्ट साइड पे शिफ्ट हो रही है। इसको कहते हैं बोर इफेक्ट। जब कर्व कहाँ पे शिफ्ट होती है, राइट साइड पे शिफ्ट होती है, तो वो कहलाता है बोर इफेक्ट। तो बोर इफेक्ट में आप क्या चीज़ देखेंगे, हम आपको आइडेंटिफाई करके बता दे रहे हैं हाल्डेन इफेक्ट और बोर इफेक्ट क्या होता है। इसके पहले एक चीज़ और समझ लीजिए। अब देखिए फोर ऑक्सीजन बाइंड हुई है, चार ऑक्सीजन बाइंड हुई है। अगर एक ऑक्सीजन निकली तो हमने आपको बताया कि 25% ऑक्सीजन निकली, टिश्यू के पास गई, दो निकली 50%, तीन निकली 75% और चार 100% के लिए।
फिर 25% पे सपोज ये आपका कर्व आता है इस तरीके से। अब हम ऊपर से लेके चलते हैं 100% से। ये सेचुरेशन है, ये partial pressure of the oxygen है। 100% जहाँ पे लंग्स में फुली सेचुरेटेड है, चारों ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स लगे हुए हैं, तो वहाँ पे ग्राफ आपका इस तरीके से आएगा। यानी पार्शियल प्रेशर कितने पे आ रहा, 40, आप कुछ भी नंबर लिख सकते हैं यहाँ पे, 40, 50 जो भी नंबर है। तो मेन आपको क्या देखना है कि 100% पे जब नीचे की तरफ आ रहे हैं तो ग्राफ इस तरीके से फॉर्म हो रहा है। दूसरी चीज़, जब 75% पे है, यानी 25% का जब लॉस हो रहा है, तो 75% पे अगर हम ग्राफ को देखें तो ये ग्राफ इस तरीके से नीचे की तरफ आ रहा। इसी तरह से 50% पे देखें तो ग्राफ इधर आ रहा, 25% पे देखें तो ग्राफ इधर आ रहा। इस ग्राफ का क्या मतलब है? इस ग्राफ का ये मतलब है कि हमारी बॉडी को किस पॉइंट पे सबसे ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। ऑक्सीजन का डिसोसिएशन हो रहा ना, ऑक्सीजन का डिसोसिएशन कैसे हो रहा, 100% से। सपोज ये ए पॉइंट हम कर दें, ए से बी तक आने में डिसोसिएट हुआ, बी से सी तक आने में डिसोसिएशन हुआ और सी से डी तक आने में डिसोसिएशन हो रहा ऑक्सीजन का। तो ए से बी तक आने में कितना ऑक्सीजन डिसोसिएट हो रहा भाई, 75 और 100, 25% हुआ, तो 25% का यहाँ पे लॉस हो रहा। ठीक, अगर हम देखें ए से सी तक आने में कर्व को सिग्मोइडल शेप में है कर्व, थोड़ा सा इसको और सिग्मोइडल शेप इस तरह से बना लीजिए, ये बी पॉइंट हो गया। तो ए से बी तक आने में 25% का लॉस हो रहा, बी से सी तक आने में, बी से सी तो हम काउंट नहीं करेंगे ना, हम काउंट क्या करेंगे, ए से सी तक आने में कितना हो गया, 25 प्लस 25, यहाँ पे हमको 50% का नुकसान हो रहा। फिर इसी तरह से 75%, इसी तरह से 100। तो अगर हम देखें कि जब कर्व डिसोसिएट होती है यानी ऑक्सीजन का ग्राफ नीचे तक गिरता है, तो किस लेवल पे हमको सबसे ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, तो अगर हम देखें तो हमको सबसे ज़्यादा एनर्जी रिक्वायरमेंट, इस समय हम सबसे ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, सबसे ज़्यादा मेहनत किस लेवल पे करते हैं, 25% के लिए। हमने आपको शुरू में ही बताया कि जब फर्स्ट ऑक्सीजन को निकलने में ज़्यादा टाइम लगता है, सेकेंड ऑक्सीजन उससे कम टाइम, थर्ड और फोर्थ ऑक्सीजन और कम टाइम लेता है, जो कि अभी हमने आपको उसमें डिटेल में बताया। तो उसका मतलब ये है कि 25% पे आपको सबसे ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होती है, 100% लंग्स में पूरी तरह से सैचुरेटेड है, तो यहाँ से यहाँ तक आने में। अब ये चीज़ देखिए कि अगर हम कहें कि ब्लड में 75% से यानी 100 से 75 तक आने में 25% का हमको नुकसान हो रहा है, तो अगर हम देखें कि 75% में कितना ब्लड में जा रहा है ऑक्सीजन, और कितना टिश्यू में जा रहा है ऑक्सीजन? तो आप क्या बताएंगे, टिश्यू लेवल पे ऑक्सीजन कितना जा रहा है? ब्लड में अभी भी ऑक्सीजन कितना है, 75% है, और टिश्यू पे कितना गया, लॉस हो रहा टिश्यू के लिए, तो टिश्यू लेवल पे कितना गया, 25% ऑक्सीजन जा रहा। ठीक है, तो कर्व क्या हुआ हमारा, नीचे की तरफ आ रहा। इसी तरह से अगर हम देखें 75% टू 50% के बीच में हमको 50% का नुकसान हो रहा। इसका मतलब ये हुआ कि 50% में 50% तो ब्लड को जा रहा, ट्रांसमिट हो रहा, और 50% आपको कहाँ जा रहा है, टिश्यू लेवल पे जा रहा। तो इसमें पहले में हमको एनर्जी की कम ज़रूरत होती है, दूसरे में थोड़ा सा मॉडरेट एनर्जी, हमको थोड़ी सी एनर्जी की ज़रूरत होती है, यानी थोड़ी हम एक्सरसाइज स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पे बैठे बैठे आप खाना खा रहे होते हैं, कोई काम नहीं करते हैं, उसके बाद थोड़ा थोड़ा सा काम स्टार्ट करते हैं। और सबसे ज़्यादा वर्क आप किस लेवल पे करते हैं, जब एनर्जी यहाँ पे आपका क्या है, 25 लेवल पे, यानी सबसे कम लो लेवल है ये, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा एनर्जी निकलती है, सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो इस तरीके से ग्राफ जो है नीचे की तरफ आता है। तो 25% पे क्या हो जाएगा, 25% पे कितना हो गया, 75% चली गई कहाँ पे, टिश्यू में, जस्ट अपोजिट हो गया, 75% टिश्यू में चली गई और 25% ही आपके पास कहाँ पे बचती है, ब्लड में बचती है। अब टिश्यू में चली गई तो टिश्यू में क्या होगा, फिर ऑक्सीडेशन होगा, फिर कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन होगा, फिर कार्बन डाइऑक्साइड के आकर के हीमोग्लोबिन से जुड़ेगी। इस तरीके से ये साइकिल चलती रहती है। अभी आपको कर्व बताया इस तरीके से बना करके सिग्मोइडल शेप में इस तरीके से कर्व बना। एक जब ऑक्सीजन यानी कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा बढ़ रहा है तो कर्व इस तरीके से राइट साइड पे शिफ्ट हो रहा, और दूसरा जब ऑक्सीजन कंसंट्रेशन ऑक्सीजन की हीमोग्लोबिन के साथ में जब बाइंडिंग होती है तो कर्व जो है ये लेफ्ट साइड पे शिफ्ट होता है। ठीक है, ये कहलाता है बोहर इफेक्ट। तो बोहर इफेक्ट और हाल्डेन इफेक्ट बेसिकली क्या होता है, ये कर्व का नॉर्मल साइज है। बोहर इफेक्ट, बोहर साइंटिस्ट थे, इनके नाम पे दिया गया है बोहर इफेक्ट, BOHR। अब इसको याद करने का सबसे अच्छा तरीका है आर। आर से हमने बताया कि कर्व कहाँ पे शिफ्ट है, राइट साइड पे शिफ्ट होता है। तो कर्व ये कहाँ पे शिफ्ट होता है, राइट साइड पे शिफ्ट होता है। और ये प्रोसेस कहाँ पे चलती है, ये टिश्यू लेवल पे होती है। ये कहाँ पे होती है, टिश्यू में, क्योंकि टिश्यू में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होता है ना। जब ऑक्सीजन ज़्यादा होगा तो कर्व हमेशा लेफ्ट साइड पे होगा, जब कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगा तो कर्व हमेशा कहाँ पे शिफ्ट होगा, राइट साइड पे शिफ्ट होता है। तो बोहर इफेक्ट में कर्व राइट साइड पे होता है, टिश्यू, टिश्यू के अंदर ये प्रोसेस होती है टिश्यू लेवल पे। एच बी ओ टू टूट करके एच बी अलग होता है और ऑक्सीजन अलग हो जाता है, यानी इसका डिसोसिएशन होता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन का डिसोसिएशन होता है और हीमोग्लोबिन अलग हो जाती है और ऑक्सीजन अलग हो जाता है। तो इसमें अलग होने में यानी, अ, डिसोसिएशन ऑफ ऑक्सी हीमोग्लोबिन के साथ में हम ये कह सकते हैं कि बेसिकली तीन फैक्टर काम करते हैं। वो तीन फैक्टर कौन-कौन से हैं?
चार फैक्टर ले लीजिए, चार फैक्टर काम करते हैं। एक तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा, दूसरा हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन हाई हो जाएगा, एच बी ओ टू जब डिसोशिएट्स हो रहे हैं तो एच आयन का कंसंट्रेशन हाई हो जाएगा और पीएच का कंसंट्रेशन यहाँ पे कम हो जाएगा, क्योंकि हमने आपको एक चीज़ बताई है इस तरीके से चार्ट बना करके कि लो पीएच यानी हाईली एसिडिक पे एच आयन ज़्यादा बनते हैं और पार्शियल कार्बन डाइऑक्साइड इंक्रीज हो जाएगा और ऑक्सीजन लेवल डिक्रीज हो जाएगा, और कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी तो नेचुरली ऑक्सीजन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ये इफेक्ट कहलाता है बोर इफेक्ट। बोर इफेक्ट में ये राइट साइड पे कर्व शिफ्ट होता है। दूसरा अगर हाल्डेन इफेक्ट देखें, ये होता है लेफ्ट साइड पे, किसके अंदर होता है, ऑक्सीजन जहाँ पे सबसे ज़्यादा होती है। कहाँ पे सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन होती है, लंग्स पे ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा होती है। हार्लन साइंटिस्ट ने इसको डिस्कवर किया था। यहाँ पे हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ मिलकर के एच बी ओ टू बनाते हैं। यहाँ पे टेम्परेचर क्या है, हाई है, ठीक इसका अपोजिट कर दीजिए तो हाल्डेन इफेक्ट में हो जाएगा। यहाँ पे टेम्परेचर हाई है, यहाँ पे टेम्परेचर लो हो जाएगा। एच आयन ज़्यादा है, एच आयन कम हो जाएगा। पीएच कम है, पीएच यहाँ पे हाई पीएच हो जाएगा। और फिर partial carbon dioxide C O two, C O two यहाँ पे क्या है, इंक्रीज कर रहा, सी ओ टू डिक्रीज करेगा और ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाएगा, यहाँ पे ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है। ट्रांसपोर्ट ऑफ ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्ट होता है वो तीन तरीके से होता है। पहला as a dissolve form, plasma में डिजॉल्व फॉर्म फाइव टू सेवन परसेंट जाता है। दूसरा as a carbamino haemoglobin, carbamino haemoglobin क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड का हीमोग्लोबिन के साथ में जुड़ना, वो टेन परसेंट, तो five to seven percent dissolve form होता है। दूसरा टेन परसेंट कार्बामिनो हीमोग्लोबिन के फॉर्म में ट्रेवल करता है। और तीसरा होता है बाइकार्बोनेट, जो कि एट्टी फाइव परसेंट ट्रेवल करता है बाइकार्बोनेट के फॉर्म में। ये अलग-अलग बुक में एक आध परसेंट थोड़ा बहुत ये चेंज हो सकता है, लगभग कहीं आपको एट्टी परसेंट मिलेगा, कहीं एट्टी फाइव परसेंट मिलेगा, तो वो बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता। तो एट्टी फाइव परसेंट बाइकार्बोनेट फॉर्म में, टेन परसेंट कार्बामिनो हीमोग्लोबिन में, यानी कार्बन डाइऑक्साइड का हीमोग्लोबिन से जुड़ना। हमने शुरू में आपको बताया कि कार्बन डाइऑक्साइड कैसे जुड़ता है हीमोग्लोबिन से, और फाइव टू सेवन परसेंट होता है प्लाज्मा में, डिजॉल्व फॉर्म में होता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड जब एंटर करता है प्लाज्मा के अंदर तो वाटर होता है वहाँ पे, तो कार्बन डाइऑक्साइड पानी के साथ में मिल करके कार्बोनिक एनहाइड्रेज, यहाँ हमने शॉर्ट में से ये लिख दिया है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज नामक एंजाइम की प्रेजेंस में H two C O three carbonic acid बनाता है। एच टू सी ओ थ्री ये रिवर्सिबल रिएक्शन है। एच टू सी ओ थ्री फिर से डिसोसिएट्स होकर के H C O three plus H positive ion form करते हैं। अब क्या होता है कि यहाँ पे एच सी ओ थ्री बहुत ज़्यादा यानी बाइकार्बोनेट बहुत ज़्यादा आर बी सी के अंदर बनने लगते हैं, तो आरबीसी के अंदर HCO3 का फॉर्मेशन लगातार HCO3 बनते रहते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा कि न्यूट्रलिटी डिस्टर्ब हो जाएगी। इसको बैलेंस करने के लिए बाहर की तरफ प्लाज्मा में, ये आरबीसी का पोर्शन है, बाहर की तरफ प्लाज्मा है, तो क्लोराइड आयन अंदर की तरफ शिफ्ट करते हैं। एक क्लोराइड आयन अंदर की तरफ आएगा तो एक HCO3 बाहर की तरफ जाएगा। About 70% of the HCO3 form in the red cells enter in the plasma. ये प्लाज्मा में इंटर करते हैं। Increase of the HCO3 contents in RBC. The excess HCO3 level the red cell is exchange for the chloride ion. तो क्लोराइड आयन न्यूट्रलिटी को बैलेंस करते हैं, क्लोराइड आयन अंदर आएंगे और HCO3 बाहर प्लाज्मा में जाते हैं, और इस तरीके से फिर ये कार्बन डाइऑक्साइड अलग होगा, फिर ये लंग्स से होते हुए बाहर की तरफ निकल जाते हैं। तो एक क्लोराइड आयन के साथ में एक HCO3 बाहर की तरफ जाते हैं, एक क्लोराइड आयन अंदर की तरफ आते हैं। इसको कहते हैं क्लोराइड शिफ्ट या हमबर्ग इफेक्ट कहलाता है, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड वाटर के साथ मिलकर के H2CO3 बनाते हैं, फिर डिसोसिएट होकर के H अलग हो जाता है। अब ये H कहाँ जाएगा? हीमोग्लोबिन के साथ जुड़ जाता है। स्टार्टिंग में हमने आपको बताया ना कि H क्या है, हीमोग्लोबिन से जुड़ जाते हैं। फिर ये रिवर्सिबल रिएक्शन है, फिर से H H भी फॉर्म कर देते हैं। अभी आपने देखा कि इस Lecture 2 में रेस्पिरेशन का लेक्चर पार्ट 2, इसमें हमने आपको ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व और कार्बन डाइऑक्साइड डिसोसिएशन कर्व बताया। इसके साथ साथ में हमने आपको आइडेंटिफाई किया कि बोर इफेक्ट क्या होता है, हार्लन इफेक्ट क्या होता है, क्लोराइड शिफ्ट क्या होता है। बोर इफेक्ट में एफिनिटी, हीमोग्लोबिन की एफिनिटी जो होती है ऑक्सीजन के लिए कम हो जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड के लिए बढ़ जाती है। बेसिकली अगर देखा जाए तो हार्लन इफेक्ट हो या बोर इफेक्ट हो, दोनों ही हीमोग्लोबिन की एफिनिटी को चेंज करते हैं। धन्यवाद।